लोकसभा चुनाव के तहत प्रदेश में दूसरे चरण के मतदान के लिए राजनांदगांव, महासमुंद और कांकेर संसदीय क्षेत्र में नामांकन की प्रक्रिया समाप्त हो गई है। कल 8 अप्रैल को नामांकन वापसी के बाद अभ्यर्थियों को चुनाव चिन्ह का आवंटन किया जाएगा। इस बार भारत निर्वाचन आयोग द्वारा चुनाव चिन्ह में प्राचीन से लेकर आधुनिक वस्तुओं को शामिल किया गया है। गैर मान्यता दलों और निर्दलीय प्रत्याशियों के लिए डिजिटल युग में लोगों की जुबान पर रहने वाले चुनाव चिन्हों का आवंटन को शामिल किया गया है। इनमें computer, mouse, CCTV camera, mobile charger, pen drive, laptop आदि शामिल है। वहीं चुनाव चिन्ह के रूप में चिमनी, क्लिप, मूसल और खरल, हाथ गाड़ी जैसी वस्तुएँ भी हैं। राजनांदगांव जिले के उप जिला निर्वाचन अधिकारी खेमलाल वर्मा ने बताया कि निर्वाचन आयोग ने राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय पार्टियों को पहले ही चुनाव चिन्ह का आवंटन किया हुआ है। उन्होंने बताया कि निर्वाचन आयोग ने 190 प्रकार के चुनाव चिन्हों को मान्यता दी है।
पहले से ही सिंबल उनकी पार्टीज को अलॉट किया हुआ है। इसके अलावा विभिन्न राज्यों के राज्य स्तरीय जो दल हैं, उनके भी सिंबल फिक्स हैं। लेकिन स्वतंत्र अभ्यर्थी या फिर ऐसे अभ्यर्थी जो किसी पंजीकृत पार्टी से हैं, वो इंडिपेंडेंट सिंबल में से भी ले सकते हैं। सिंबल जो हैं, भारत निर्वाचन आयोग द्वारा लगभग 190 सिंबल्स को मान्यता दी हुई है, जिसकी सूची है। इस सूची में यदि आप देखेंगे तो इसमें प्राचीन जो समय में हम लोग पुराने निर्वाचनों में बैलगाड़ी, हल, बैल या फिर इस तरह के प्रतीकों का उपयोग करते थे, लेकिन प्रतीकों की संख्या धीरे धीरे आधुनिक युग की तरफ बढ़ते हुए प्रतीकों के प्रकार भी बदल गए हैं। अब की स्थिति में एयर कंडीशनर से लेकर के laptop, pen drive, ladies purse या हार, माला, इस तरह की सारी चीज़ें नए नए आधुनिक जो सिंबल है, प्रतीक है, वो इस 190 सिंबल में शामिल किए गए हैं।
गौरतलब है कि दूसरे चरण के तहत राजनांदगांव, महासमुंद और कांकेर संसदीय क्षेत्र में 26 अप्रैल को मतदान होगा।